गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम फिर से हाजिर हैं लेसन नंबर टू के साथ, जो था sharing and caring. हमने लास्ट टाइम जो स्टोरी छोड़ी थी वो हमने छोड़ी थी कि बनियन ट्री और मैंगो ट्री में बात हो रही थी। बनियन ट्री ने मैंगो ट्री को समझाने की कोशिश की थी कि हमें जानवरों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, लेकिन अब हम इससे आगे की कहानी पढ़ते हैं। The mango tree was rigid, जो आम का पेड़ था वो अड़ियल था। He was not ready to listen him, लेकिन उसने बरगद के पेड़ की कोई भी बात नहीं सुनी। That night when the animals were sleeping under the tree, the mango tree shook its branches and made loud noises. जब उस रात को जानवर पेड़ के नीचे सो रहे थे तो उसने अपनी मैंगो ट्री ने अपने पेड़ की पत्तियों को ज़ोर ज़ोर से हिलाया और तेज़ आवाज़ पैदा की। The animals thought it was a demon and ran away. जो जानवर थे उन्होंने सोचा कि कुछ भयंकर होने वाला है और वो ये समझकर भाग गए। The mango tree laughed and felt happy. आम के पेड़ खुश हो गया अपनी हरकत पर और हंसने लगा। The next evening two wood cutters came to the forest. लेकिन अगली सुबह क्या हुआ पता है आपको? दो वुड कटर लकड़े लकड़ी काटने वाले जंगल में आए। They had axes in their hands. उनके हाथों में कुल्हाड़ी थी। They saw the big mango tree and became very happy. जब उन्होंने एक लंबे से आम के पेड़ को देखा तो वो बहुत खुश हो गए। क्यों? अब मैं बताती हूँ क्यों खुश हो गए। One of the wood cutter said, उनमें से एक लकड़ी काटने वाले ने कहा, friend look what a big tree it is. दोस्त ये देखो ये कितना बड़ा पेड़ है। The other said, दूसरे ने क्या कहा, yes and there is no one here, और यहाँ पर कोई भी नहीं है। Neither man nor wild animals, ना आदमी ही यहाँ है और ना ही कोई जंगली जानवर है। So let us cut the tree down, इसलिए हमें इस इसी पेड़ को काटना चाहिए। ये तो आपकी कहानी हो गई। कैसी लगी आपको कहानी ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ आपका होमवर्क है कि आपको बताना है किसने क्या कहा। I will drive them away, ये किसने कहा और किससे कहा ये आपको बताना होगा। Don't be so rude, ये किसने कहा और किससे कहा। वर्ड मीनिंग भी आपको लर्न करने हैं, वो हैं रिजिड कठोर, शॉक मीन्स हिलाना, नॉइस तो आपको पता ही होगा, नॉइस मीन्स होती है आवाज़, ध्वनि, डेमन मीन्स राक्षस, एक्स मीन्स कुल्हाड़ी, लिसन मीन्स सुनना। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीक फिर मिलेंगे आपकी लुबना मैडम के साथ। Okay, bye bye.